फ्रेंड स्वागत आपका रिनार सोई में जैसा कि आप सभी जानते हैं बारिश शुरू हो गई है बारिश आते ही हमें बहुत ही खुशी होती है और शाथ ही टेंशन भी शुरू हो जाती है कि हम अपने कीचन और घर के समानों को कैसे ठीक रखें तो आज मैं इस वीडियो मे मेरी इन जूतों को लेकर है अक्सर हम जब भी बहार जाते हमारे जूते भीग जाते है इस पेसली जो स्क्रूल गोइंग बच्चे होते हैं उनके लिए तो बहुत बड़ी मुसीबत है तो उसके लिए हम सबसे पहले इस तरह न्यूस पेपर लेंगे न्यूस पेपर को हम क् और हमारे जूते बहुती हद तक सूख जाएंगे और उसके बाद भी अगर हमारे जूते नहीं सूखते हैं तो हम हेर ड्रायर की मदद से इन्हें सुखा सकते हैं फ्रेंड्स हमारे जूते तो हेर ड्रायर की मदद से और पेपर की मदद से सूखी जाएंगे बट आप देख कोगे इसकी स्मेल बिल्कुल खतम हो गई है तो है ना ये काम की टेप और नेक्स टेप मेरी इन लेदर के समानों को लेकर रख अक्सर हम देखते हैं कि जो भी हमारे घर में लेदर के समान होते हैं बारिस के मौसम में उसमें अजीब सी फफुंदी लग जाती और वाइट पर लेंगे और इसे अच्छे से पोच लेंगे और पोचने के बाद हम कोकोनट ओयल लेंगे या आप कोई भी ओयल यूज कर सकते हो लेकर हम इसे लेदर के समानों पर लगाएंगे मैं या कोटन की मदब से लगा रही हूं आप इसी तरह लगाएं और लगाने के बाद हम इ दिखाती हूँ ये देखिए ये कितना अच्छा साइन कर रहा है तो फ्रेंट्स है ना ये बहुत ही काम की टिप फ्रेंट्स अगर आपको ये टिप पसंद आए तो फ्लीज थमसब देना ना भूले प्लीज लाइक और कमेंट जरूर करें तो नेक्स टिप मेरी इन बिस्किट और नमकीन को लेकर है अक्सर बारिस के मौसम में बिस्किट बहुत जल्दी सील जाते हैं सबसे पहले तो हम इसे एयर टाइट डबो में ही रखें और उसके बाद भी सील जाते हैं तो हम डबबे के नीचे सबसे पहले चावल डालेंगे उसके उपर इस तरह एक पेपर नहीं सीलेंगे नेक्स्ट टिप मेरी मच्छर और मक्यों को लेकर अक्सर बारिस के दिनों में बहुत जादा मच्छर और मक्यां हो जाती है उसके लिए हम निम्बू को इस तरह आधा काट लेंगे और काटने के बाद पूरे निम्बू में हम लॉंग लगा देंगे और आपके जो भी हो वो स्प्रे कर दे और स्प्रे करने के बाद इन अगरबत्यों को जला दे ऐसा करने से घर में खुस्बू भी हो जाएगी और बिल्कुल भी मच्छर और मक्या नहीं आएगी तो हैना फ्रेंट से बहुत ही काम की टिप और नेक्स टिप मेरी कपड़ों को ल बाला है और 80 से 100 एमल इसके अंदर हम जो बालों में कंडिशनर लगाते हैं वो डाल देंगे कोई भी ब्रेंड का आप डाल दे और डालने के बाद मिक्स कर ले और जब हमारे कपड़े पूरे दूल जाए लास्ट में यह डाल कर आप धो ले आप देखो कि कपड़ों में ब दो से चार माचिस की तीलियां जलाएंगे और पूरी जलने तक इसी तरह रखेंगे आप देखोगे इसके बार हमारे वाश्रूम की जो में जो स्मेल है वो चली गई है इसी से रेलेटेड मेरी सेकेंड टिप यह है कि हम वाश्रूम में इस तरह कोई भी छोटे से पॉर्ट इस तरह एयर टाइट डबो में डालकर रख सकते हैं और उसके बाद भी अगर माचिस ना चले तो हम इस तरह एक क्लीन फिल्म ले सकते हैं और क्लीन फिल्म के अंदर सारी माचिस रखेंगे और इसे अच्छे से रैप कर लेंगे और रैप करने के बाद इसे हम इस एयर कि थीध यावा वो खराब नहीं हो जाए इसके लिए हम अपना परस में हमेशा इस तरह के संध पैकेट्स पैकेच करें चारी इससे जब भी बार्स आएगी अपने समान कोğimiz पैकेच में डाल दें इसके लिए हम इस तरह एक जिपलोग पैकेट लेंगे और इसे अच्छे से रैप कर देंगे आजकल इस तरह के मुबाइल कवर भी बहुत ही आ रहे हैं मार्केट में आप वो भी ले सकते हो और आप देखोगे इसके बाद भी हमारा मुबाइल बहुत ही अच्छे से काम कर रह और लाइक करना बिल्कुल न भूले वीडियो देखने के लिए थैंक्यू थैंक्स फर वाचिंग